जयमा इंद्राक्षी जयम्बे इंद्राक्षी धाम में दर्शुक को आप सभी काम हार्दिक स्वागत करते हैं आए इस विसे संक में हम बात करते हैं मकर राशी के जातक फैब के महिनी में क्या विसे सुपाई करें हर महिने यदि हम अपनी राशी से संबंदित उपाई करते हैं तो कहीं न कहीं हमारे जीवन में शुपता आती है और हमें अच्छे लाब की प्राप्ती होती है इस संक में जो हम आपको उपाई बता रहे हैं वो उपाई किस-किस को घड़ना है जिन जात्कों की जर्म से मकर राशी है कैप्रिकोन मकर लगन है ये पुकारते नाम से आपकी राशी मकर बनती है जब जब गुरहों का परिवर्तन होता है तो जीवन में शुब या शुब घटनाएं घटती हैं हमारा यही परियास रहता है कि हर महीने घटने वाले गुरहों का प्रभाव आपके उपर नकारात में गुरूप से ना पड़े आपको लाव ही लाव प्राप्त हो तो इस महीने में गुरहों का किस प्रकार का परिवर्तन है एक नजर आप वो भी देखें सूर्य तेरा फरवरी से कुम्ब राशी में चले जाएंगे मंगल कोई राशी परिवर्तन नहीं कर रहे हैं बुद्ध साथ फरवरी से आपकी राशी मकर में आ जाएंगे गुरू मीन में है मीन में ही रहेंगे शुक्र पंद्रा फरवरी से मीन में आ जाएंगे शनी राहू और केतु किसी प्रकार का इस महीने राशी परिवर्दन नहीं कर रहे हैं अब आपकी जो रासी है आपकी रासी के स्वामी शनी है तो हमें शनी से संबंदे या हमें कुछ ऐसे विशेस उपाय करने जाई है आज का एक में अती विशेश उपाय आपको आपकी राशी के लिए बताऊँगा उसे आप नोट जरूर कीजिएगा ठीक है तो आईए अब हम बात करते हैं मकर राशी के बारे में आपकी राशी अपने आप में बहुत अच्छी राशी है लेकिन संघर्स आपके जीवन से जाता नहीं है संघर्स जीवन में लंबे समय तर आपको करना पड़ेगा लेकिन जीवन में दैविय उपायों से यदि आप जुड़ जाएं तो आपको उसका धीरे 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 विशेश प्रभाव दिखेगा और आपको लाब मिलने लगेगा आपके जीवन में या आप कैसे व्यक्ति हैं कुछ अच्छाया भी हैं और कुछ कामया भी हैं वो किसी अलग अंक में हम बात करेंगे इस अंक में तो किबल हम आपको उपाय वाली बात करेंगे ताकि आपके जीवन में आपको सफलता प्राप्त हो सके कुछ तारीके ऐसी होती है हर महीने की जो कई बार नेश्ट फल प्रदान करने वाली होती है अशुब होती है उन तारीकों में हमें थोड़ा साबधान देना चाहिए आएए मकर राशी के जातक उन तारीकों को नोट करें साथ फैब, आठ, सोला, सत्रा, चोबिस और पच्चिस फैब में थोड़ा सा आप शांती से काम लें व्यर्थ में चुनता ना पालें व्यर्थ में किसी से आप किसी भी प्रकार की कुटिल बातें ने करें और नहीं किसी की कुटिल बातों से प्रभावित हो करके आप कुरोध करें ये महीना सेहत में सुधार लाएगा धल लाव की प्राप्ति कराएगा इस तुरी पक्स से आपको विश्यस प्रकार से लाव मिलेगा लेकिन गठिया संधिवाद और पेट से संब्ध रोग आपको परेसान इस महीने में कर सकते हैं खर कल क्या हो भगवान से अच्चा कोई नहीं जानता आएए कुछ ऐसे उपाएगे आपको बताएंगे इश्वर की क्रपा से आपको लाव मिले जाने उपाएगे उपाए में आपको कुछ ऐसे उपाए करने चाहिए है जसे आपके जीवन में एक बहुत बड़ा परिवर्तण आ है हमने एक उपाए अपने एक अंक में भी आपको बताया है आपको एक विशेष उपाए करना है किसी भी पीपल की दा कर्किर तीन सनी बार सरसो के तेल में दिया जलाना है साथ बतियां लगा करके लंबे वाली बठ करके उसमें डालनी है और पश्षिन दिसा के तरब उस दिये का मुकड़ना है एक-एक लौंग साथ लौंग उसमें डालनी है ओम शम सनिच्चराई नमा ओम शम्स निच्राय नमा बोल करके ऐसा आप फैब के महीने में कम से कम तीन शनीवार करेंगे आपको बड़ी हलाब मिलेगा पदम पुराण में पेज नंबर 636 जो पुराने पदम पुराण है उसमें से आप जो शनी इस्तोत्र है द्रशत करत जो इस्तोत्र है हर शनीवार उसका पाठ करें आपको विशेश लाब मिलेगा काले रंग का बहुलिय सनीवार के दिन बनाएं कोई न कोई काले रंग का हलका फुलका वस्त्र शनीवार के दिन पहने उड़द की दाल सनीवार के दिन भोजन में प्रियोग मिलाएं, आपको लाप मिलेगा, काग पक्षी, कववा पक्षी, उसको सेवा करें, उसे रोटी दें, मिठी, पूरी, परॉठा कुछ भी खिलाएं, गाठिया खिलाएं, उससे भी आपको लाप मिलेगा, शनिवार के दिन, संध्या के समय, हनमान जी की से पहनना आपके लिए इश्रे कर रहbn के श्रे कर रहेंगा में में रासी से मिरें तक क्यों व्यक्ताइब वशक्र ₹ किसी भी समस्या के समाधान के लिए प्रसिद्ध हस्त रेखा एवं वास्तु विशेशग्य प्रोफेसर धर्मेंद्रु शर्माजी से नोट शिवर में भाग लेने हैं तू एवं व्यक्तिकत रूप से मिलने के लिए कॉल करने का समय सुभा 10 वजे से शाम 6 बजे तक हमारे विभिन ज्यान वर्धक कारिक्रम देखने के लिए आप हमें अभी सब्सक्राइब करें बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आप देख सके हमारा कारिक्रम सबसे पहले और अधिक जानकारे के लिए फेस्बुक पेश को लाइक करना ना भूलें हुआ है